कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग डिवीजन RationalNumber के ऊपर एप्लीकेबल है या नहीं, ये हम देखते हैं। A upon B divided by C upon D, इसको हम C upon D divided by A upon B के रूप में भी लिख सकते हैं। हमने RationalNumber ले लिया six upon four divided by two upon three, इसे हम two upon three divided by six upon four commutative property के अकॉर्डिंग हमने नोट कर लिया। सिक्स अपॉन फोर डिवाइड में क्या हो जाता है, इन्वर्स हो जाएगा, थ्री ऊपर चले जाएगा और टू नीचे आ जाएगा, and two upon three into four upon six, हमें आंसर्स मिलेंगे एट्टीन अपॉन एट, जो बराबर नहीं है माइनस एट अपॉन एटीन के। तो डिवीजन एप्लीकेबल नहीं है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में। This was about is not equal. Next है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। क्या होती है हमारी associative property? A plus B bracket के अंदर प्लस सी एंड ए बाहर प्लस बी प्लस सी। हमने नंबर नॉर्मल नंबर ले लिया four plus two plus six, four और टू को अंडर ब्रैकेट रखा, बाहर क्या रखा, सिक्स रखा, बाहर रखिए फोर प्लस टू प्लस सिक्स। जब दोनों को हमने ऐड किया तो क्या मिला, four plus two six plus six और इधर फोर प्लस एट, दोनों के आंसर क्या आए हमारे, इक्वल आए ट्वेल्व एंड ट्वेल्व। तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या है, एप्लीकेबल है किसके ऊपर, RationalNumber के ऊपर। हम RationalNumber ले लेते हैं A upon B plus C upon D plus E upon F. Associative property के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा A upon B plus C upon D, एक ब्रैकेट में ले लिया और बाहर ले लिया ई अपॉन एफ। यहाँ आप कोई भी RationalNumber पुट करेंगे तो आपको क्या होगा, दोनों साइड इक्वल आ जाएगा। तो ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी RationalNumber के ऊपर एडिशन एप्लीकेबल है। माइनस भी सेम ऐसे करेंगे, प्लस की जगह माइनस रखेंगे और यहाँ हम RationalNumber पुट करेंगे तो हमें आंसर्स इक्वल नहीं मिलेंगे। तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सब्सट्रैक्शन के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। एंड मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी एप्लीकेबल है बट डिवाइड में ये एप्लीकेबल नहीं है।